नियू जेल रोड बिलकुल हाइवे से लगे हुए बहुत अच्छे रेरा रेजिस्टर्ड प्लॉट्स दिखाने वाली हूँ ये असी एकड़ की पूरी हमारे इंटर्गेटर टाउंचिप है और नॉर्मली आप देख रहो कि जो में रोड हमारी जा रही है ये असी फेट की सोलर लाइट से बाकी जो कनेक्शन्स वगरा हमारे लाइट के हैं वो सारे अंडर्ग्राउंड से हैं कि ग्रीन एरिया बने हुए बट हमारा दस बीगे का काफी बड़ा स्पोर्ट सेंटर है जो सेक्टर 3 में आपको फ्रेंट में सामने दिखाई देगा जिसको मा भी दिख साथ है रीना जी हलो रीना जी बताई अपने प्रोजेक्ट के बारे में लोग इससे पहले भी मिल चुक है और लोगो ने शूट किया है इसका वीडियो जो लास्ट यह था सेकेंड वीडियो है यह से पहले अब तो काफी डवलब कर लिया हम लोगोरे इस प्रोजिक को अस असी एकड़ की टाउंशिप है और इसमें क्या फैसिलिटीज वगरे क्या मिलने वाली अपको बता देती हूं जैसे कि अर्मली आप देख रहों कि जो में रोड हमारी जा रही है यह से फिट की है चाली सालीस की डिवाइड रोड है नॉमल हमारी जो रोड स्टार्ट हो रह इन एंट्रेंस रोड है आपको और गेट्स कितने मिलने वाले गेट्स हमारे एंट्री एन एग्जिट दो गेट्स होंगे सिक्यूरिटी पूरा यहां रहेगा सिसी टीवी कैमरा जो आप लाइट्स देख रहे हैं यहां पर सारी सोलर लाइट्स हैं ऑकी जो कनेक्शन्स चलिए तो अभी हम लोग सेक्टर 3 पे आ गया है तो वन में भी कुछ घर बन गया है वन में तो काफी सारे लोगों ने अपने घर बना ली वन पूरा सोल्ड आउट भी होगा अभी हम लोग सेक्टर 3 में खड़े हुए यह देख सकते हैं यहां तक भी लोगों ने घर बनान जैसे कि बैंक लोगन वगरा सारे फाइनेंस अब लेबल है हमारे बास किसी भी बैंक से आपको आपको पार्क मिलेगा लाइट्स वगरे अल्रेडी लग चुकी है आप यहां चाहें तो तुरंद लेकर तुरंद भी घर बना के रह सकते हैं सारी फैसिलिटीज हैं यहां पर सब कुछ है तो आईए आप लोग विजिट करिए 2300 रुपे पर स्कूर फिट का रेट है कुछ कंसेशन डिसकाउंट कुछ भी बिलकुल आपके तुरू अगर आता है तो जो भी है तो आईए आप लोग फोन करिए नंबर है वो रीना जी का है कॉल करिए विजिट करके अगर आप थोड़ा सा उस तरफ चले आएंगे लाइक सुल्टानपूर रोड पे तो काफी वहां चार पांच हजार का रेट चल रहा है तो इस तरह अगर अगर आपको अच्छे रेट में मिल जाएगा अगर आप फ्यूचर इंवेस्टमेंट के लिए सोच रहे हैं तो प्रोजेक्ट करेंट जाएगा और बताना चाहूंगे को बहुत जल्दी हमारा नया प्रोजेक्ट शुरू होने वाला है प्री लॉंचिंग में आएगा शायद सिंग्नेचर पार्क विले के नाम से इंद्रा किनाल के पास है उसकी बाद मां फिर शिर पीजी से मिलोगी और आप लोगों बताऊंगे तो बहुत जल्दी हम लोग नए प्रोजेक्ट पे इस पर बात करेंगे और जो 61 एकर का है वो भी सेम फैसलिटी समर्प देंगे और एल्डी और एरा से अप्रोफ करा के आपको चलिए तो चलिए फिर सारी लोन वगेरे सबी चीजों की फैसलिटी जी का नंबर है आप इस पर कॉल करिए कोई और कॉस्चिन से तो आप फोन करके पूछ सकते हैं मुझे नीचे कॉमेंट कर सकते हैं और अगर कोई प्लॉट लेना चाहता है तो उसे ये वीडियो शेयर करना बिलकुल मत भूलना तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं फिर से नए वीडियो में तब तक के लिए बाबाई